दो गाने हम डाल देंगे और हम दो तीन बड़े एक्टर्स ले लेंगे और एक एक कॉमेडी का एक थोड़ा सा एनवायरनमेंट क्रिएट कर देंगे, थोड़ा नाच गाना हो जाएगा, एक कहानी कहीं कहीं ना कहीं चलती रहे, ऑडियंस को पसंद आ जाएगा। एक अच्छे वातावरण को पकड़कर यदि हम फिल्म बनाते हैं तो सक्सेसफुल होती है। पिछले डेढ़ सालों में आपने देखा भी होगा कि जो भी लो बजट फिल्म्स आई हैं, मेजरली वो कंटेंट पे चलती हैं। चाहे वो अगर हम मलयाली फिल्मों की बात करें, चाहे हम कन्नड़ा फिल्मों की बात करें, चाहे हम हिंदी फिल्मों की बात करें, वहां पर कहानी जीत रही है। यदि मेरा स्टाइल यदि आप पूछें तो मैं कहानी को ऐसी जगह ले जाकर छोड़ता हूं जहां से ऑडियंस और मांगती रहे। देखिए, सिनेमा का एक्सपीरियंस आप घर पर मैच नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं हूं, मुझे तो महीने में दो फिल्में तो देखनी ही पड़ती हैं, ये मेरी मजबूरी है, मेरे को मजा ही नहीं आता।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा कौशिक और आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स एंटरटेनमेंट। अच्छा, एक अच्छी फिल्म के लिए एक कहानी की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है और एक अच्छी कहानी के लिए जाने जाते हैं सुधांशु जी, जिनका आज मैं इंटरव्यू करने वाली हूं। सबसे पहले तो नवभारत टाइम्स एंटरटेनमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
प्रणाम प्रणाम प्रेरणा जी।
कैसे हैं आप और कैसा चल रहा है सब?
मौसम बदल रहा है अब धीरे धीरे, सुबह अच्छी होती जा रही है, शाम अच्छी होती जा रही है, तो सनसेट्स और जो हमारे सनराइज होते हैं वो बेहतर होते जा रहे हैं, तो मैं भी बेहतर होता जा रहा हूँ। <laughs>
अच्छा, सिंस आपने हमें इतनी अच्छी अच्छी कहानियां सुनाई हैं, इतनी अच्छी कहानियों से आपने रूबरू कराया है, तो अब क्या अपकमिंग क्या अच्छा आने वाला है?
प्रेरणा, यदि हम देखें हिंदी सिनेमा की यदि हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं साईफाई या टाइम ट्रैवल या फिर पैरेलल यूनिवर्स ये कहीं मिसिंग रहता है और इसी के लिए मैं जाना जाता हूँ। मेरी अधिकतर कहानियाँ पैरानॉर्मल यूनिवर्स को एक्सप्लोर करती हैं या फिर टाइम ट्रैवल को एक्सप्लोर करती हैं। तो जो मेरी आगे आने वाली फिल्म है, मैं अभी आपको नाम तो नहीं बता पाऊंगा क्योंकि हम उसे फॉर्मली अनाउंस करेंगे, लेकिन it's a sci fi thriller जिसमें आपको कुछ भी मिलेगा, कुछ हल्का सा टाइम ट्रैवल का ग्लिम्स भी मिलेगा, आपको मिस्ट्री मिलेगी, आपको वो शायद हिंदी सिनेमा में अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया गया है। आ, मेरे श्रोतागण जो मेरी कहानियां सुनते भी हैं वो भी यही कहते हैं कि आ, मेरी कहानियां जो होती हैं उनका कॉन्सेप्ट एकदम आउट ऑफ the world होता है, जो सोचने के लिए और जिसको देखने के लिए भी एक एक नया वातावरण चाहिए होता है। तो मेरी ये कहानी साईफाई थ्रिलर पर आधारित है, मेरी ये फिल्म साईफाई थ्रिलर पर आधारित है और इसमें आपको थोड़ा सा हॉरर का भी ग्लिम्स मिलेगा जो हर बार हम करते हैं, जो तड़का हम लगाते ही हैं अपनी सारी कहानियों में, जो भी हमने शॉर्ट फिल्म्स बनाई या फिर जो भी हमने वेब सीरीज बनाई है अभी तक। तो साईफाई मैं कहूँगा हल्का सा हॉरर का एक तड़का, मिस्ट्री, ये पूरा मिला के हम एक अच्छा एक मसाला तैयार करके लोगों के सामने लेकर आएंगे।
अच्छा, ऑब्वियसली हम आपके प्रोजेक्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा मेरा एक सवाल ये भी है, आजकल ये जो Bollywood में मूवीज आ रही हैं उसमें कॉमेडी का तड़का भी होता है, रोमांच भी होता है, एक्शन भी होता है, थ्रिलर भी होता है, मतलब काइंड ऑफ खिचड़ी कहीं ना कहीं वो देखने को मिलती है, एक जॉनर में वो नहीं रह पाते। तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं राइटर पर भी इस तरीके का प्रेशर हो जाता है, क्योंकि बोला जाता है कि उसमें हर एलिमेंट को होना चाहिए, तो उसमें आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं बड़ा डिफरेंट हूँ, मेरा मानना बड़ा अलग है, आ, क्योंकि आ, यदि आप अभी फिल्मों की बात करें, बड़ी फिल्मों की बात करें, तो एक सेट एग्जाम्पल पे बनाई जाती हैं।
हम्म।
उनका जो एक नींव होता है वो बड़ा अलग होता है। वो लोग बनाते हैं कि भाई एक अच्छा दो गाने हम डाल देंगे और हम दो तीन बड़े एक्टर्स ले लेंगे और एक एक कॉमेडी का एक थोड़ा सा एनवायरनमेंट क्रिएट कर देंगे, थोड़ा नाच गाना हो जाएगा, एक कहानी कहीं कहीं ना कहीं चलती रहे, ऑडियंस को पसंद आ जाएगा। पर वो अब चल नहीं रहा है। The reason being क्योंकि अब ऑडियंस स्मार्ट हो गई है, उनको नया कॉन्सेप्ट चाहिए, है ना।
एग्जैक्टली।
उनको हर बार मतलब कुछ ऐसा चाहिए, आपकी कहानी में दम होना चाहिए, आपके लेखन में दम होना चाहिए। तो आपने सही कहा, आ, क्योंकि एक सेट एग्जाम्पल होता था पहले पहले जो आज के पंद्रह साल पहले काम आ जाता था, दस साल पहले काम आ जाता था, वो अब काम नहीं आ रहा है। आप हम सब लोग देख पा रहे हैं। तो आ, हर कोई अपने एक जॉनरा के लिए जाना जाता है। यदि आप किसी अच्छे लेखक की बात करेंगी, एक अच्छे स्टोरी टेलर की बात करेंगी या एक अच्छे फिल्म मेकर की बात करेंगी, तो वो अपने एक जॉनर पे रहते हैं, वहां से हटते नहीं। आप दिनेश विजन की बात कर लीजिए, वो तो इस ये साल पूरा उन्हीं का रहा है। चाहे हम मुंजिया की बात करें, चाहे हम, है ना, तो स्त्री टू की बात करें, तो वो उनका एक सेट पैटर्न है, वो बहुत ज्यादा मिक्स एंड मैच नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
उन्होंने थोड़ी सी कॉमेडी डाली है, लेकिन उसे भटकते नहीं है, वो वहीं पर हैं और कॉन्सेप्ट जो है वो काम आ रहा है।
हम्म,
तो मेरा मानना है कि हम साईफाई पर ही हैं, साईफाई, हम थ्रिलर, वहीं से हम मूव करते हैं, हमारा कोर कॉन्सेप्ट है।
हम्म,
हम मेजरली अपने लेखन पर ध्यान देते हैं, कोशिश करते हैं कि जो हम लिख रहे हैं, जो हम कहानी लिख रहे हैं, वो ऑडियंस के पर्सपेक्टिव से लिखें कि वो एक आए तो एक नया एनवायरनमेंट, एक एक नई दुनिया एक्सप्लोर करके जाएं। तो हम बहुत ज्यादा भागते नहीं इधर उधर। साईफाई यदि हम बात करें, कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा हॉरर का तड़का लगाते हैं, क्योंकि साईफाई है तो कहीं ना कहीं अननोन मिस्ट्रीज होती हैं, ऐसी चीजें होती हैं जिसको हम जिनको हम जानते नहीं, तो हॉरर एलिमेंट थोड़ा सा आता है तो मजा भी आता है। तो हम यहीं पर हैं, हम ज्यादा कोशिश नहीं करते हैं कि बहुत सारे मिक्स एंड मैचेस हम करें, आ, लेकिन आ, आ, मेरा ये मानना है कि many many things will spoil the entire story. तो कहीं ना कहीं आ, एक ना एक जॉनरा को पकड़कर एक अच्छी कहानी को पकड़कर, एक अच्छे वातावरण को पकड़कर यदि हम फिल्म बनाते हैं तो सक्सेसफुल होती है। पिछले डेढ़ सालों में आपने देखा भी होगा कि जो भी लो बजट फिल्म्स आई हैं, मेजरली वो कंटेंट पे चलती हैं। चाहे वो अगर हम मलयाली फिल्मों की बात करें, चाहे हम कन्नड़ा फिल्मों की बात करें, चाहे हम हिंदी फिल्मों की बात करें, वहां पर कहानी जीत रही है, कहानी को लोग पसंद कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
तो जॉनरा को अपना एक बनाकर अब चलना पड़ेगा। आने वाला समय तो यही बता रहा है। बाकी ऑडियंस बहुत अलग होती है, आप उनको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं।
ऑडियंस अब बहुत ज्यादा स्मार्ट हो गई है और वो हमेशा कुछ ना कुछ डेफिनेटली नया देखना पसंद करती है। अच्छा, इसके अलावा भी हर किसी का स्टोरी टेलिंग का तरीका अपना अलग होता है, लेखन का तरीका अलग होता है, किसी का अलग टेस्ट होता है। अब ऑडियंस पहले से काफी ज्यादा स्मार्ट हो गई है। तो आपको क्या लगता है एक अच्छी फिल्म के लिए ऑब्वियसली कहानी उसमें बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, लेकिन आपको क्या लगता है वो कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो राइटर को, स्टोरी टेलर को दिमाग में हमेशा हमेशा रखने चाहिए?
देखिए, आप ऑडियंस को एक तो जब शुरुआत होती है, मेरा स्टाइल है जहां तक मैं लिखता आया हूं, जब शुरुआत होती है शुरू के दो मिनट ही होते हैं आपके पास। क्योंकि आजकल यदि आप ओ टी टी की बात करते हैं, मैं सिनेमा की बात नहीं कर रहा, सिनेमा पर तो अगर यदि आप टिकट लेकर गए हैं तो कोशिश करेंगे बीस मिनट आधा घंटा तो आप गुजारेंगे जरूर।
जी।
यदि आप ओ टी टी की बात कर रही हैं तो वहां पर आप देखेंगे कि जो स्पैन है, जो हम देखते हैं वो मैक्सिमम दो मिनट, बहुत फिर हमें लगता है नहीं नहीं ये हमारे पसंद की नहीं है। तो सबसे पहले जब आपकी कहानी की शुरुआत होती है, हुक होना चाहिए, वो मजा होना, जो समरी होती है, यानी वो रिजल्ट देखने के लिए वो आपके दो घंटे की फिल्म देख लेगा, या आपकी जो वेब सीरीज है उसके कई एपिसोड्स हैं वो देख लेगा या देख लेगी। तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आपका हुक हुक बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। सेकंड होता है कि आप हर पंद्रह बीस मिनट में कुछ ना कुछ अमेजिंग देते रहे।
हम्म।
इससे क्या होता है कि ऑडियंस को मतलब एक वो अपने आ, कहते हैं ना कि वो आ, कुर्सियों पर ऐसे बैठे रहते हैं, है ना, उनको लगता है वाह, हाँ कुछ ना कुछ अब होता रहेगा।
बंद ही रहे कुर्सी।
तो वो एक इंटरेस्ट आपको पकड़ करते थे पूरा एनवायरनमेंट। शुरू के पार्ट में आधे घंटे एक घंटे कहानी बनती थी बनती थी बनती थी, फिर कहीं जाके हम में के बाद हम देखते थे कि एक जो ऑडियंस के पास इतना पेशेंस नहीं है कि वो आराम से बैठे हुए हैं, आप बिल्ड कर रहे हैं, नहीं।
जी। हम्म।
सो हुक हुक के बाद हर पंद्रह बीस मिनट में आपको कहीं ना कहीं ऑडियंस को अपने एनवायरनमेंट में और घोलना होगा, उनको महसूस होना चाहिए कि अब वो कैरेक्टर्स के साथ जा चुके हैं वहां पर।
हम्म।
फिर क्लाइमैक्स तो होता ही है। क्लाइमैक्स के बाद यूजुअली लोग क्लाइमैक्स में कहानी का अंत कर देते हैं, आजकल आप देख रही होंगी, लेकिन लोग छोड़ देते हैं कहीं पर कि पार्ट टू बन पाए, पार्ट थ्री पार्ट थ्री बन पाए।
हम्म।
तो वो एक जो एंडिंग होती है, एंडिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। यूजुअली लोग कंक्लूड कर देते हैं कहानी को, मान लेते हैं कि यहाँ खत्म हो गई।
यदि मेरा स्टाइल यदि आप पूछें तो मैं कहानी को ऐसी जगह ले जाकर छोड़ता हूं जहां से ऑडियंस और मांगती रहे, नो उन
सोचती रहे कि और आगे क्या होने वाला है, राइट।
और आगे क्या होने वाला है, काश ऐसा होता, या फिर मतलब हमें ऑडियंस को भी फूड फॉर you know thought देना चाहिए, उनको भी अब सोचना चाहिए कि अच्छा हुक, कहानी को बिल्डअप करने के लिए ज्यादा टाइम ना लगे, क्लाइमैक्स और एंडिंग अमेजिंग होनी चाहिए, कंटेम्परेरी ना रखें उसको, और कहीं ना कहीं उसको।
बिल्कुल। हम्म। ऑब्वियसली अब तो ऑडियंस के पास बहुत ज्यादा ऑप्शंस भी आ गए हैं, क्योंकि अभी आपने जैसे ओटीटी की बात की तो डेफिनेटली अब ऑडियंस के पास ऑप्शंस काफी ज्यादा है। तो आपको क्या लगता है सिनेमा ज्यादा लोग अब पसंद करते हैं या फिर ओटीटी? क्योंकि ओटीटी पर अ, कम पैसे में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हो जाते हैं, लेकिन सिनेमा घरों में आपको जाना पड़ता है, एफर्ट होता है और बहुत सारी चीजें होती है। आपको क्या लगता है कि ओटीटी अब ज्यादा आपको अ, ज्यादा कुछ अ, दिखा रही है?
देखिए, सिनेमा का एक्सपीरियंस आप घर पर मैच नहीं कर सकते हैं, वो, वो इम्पॉसिबल है। सिनेमा में देखिए, एक तो आप कैसे होता है कि आप पहले मेंटली प्रिपेयर होके जाते हैं कि ये जो दो या ढाई घंटे हैं जिसमें सिर्फ फिल्म देखूंगा, अपनी फैमिली के साथ जा रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ जा रहे हैं, तो एक माहौल बनता है। यानी आप मेंटली अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कि अब ये दो ढाई घंटे मैं सिर्फ एंजॉय करने वाला हूँ। ऊपर से जब आप जाते हैं सिनेमा हॉल में तो एक एम्बियंस वैसा होता है, एक you know sound system वैसा होता है, स्क्रीन उतनी बड़ी होती है, क्लैरिटी उतनी जबरदस्त होती है, then you flow into it.
हम्म हम्म।
तो वो तो आप देखिए घर पर नहीं मजा ले सकते। घर में क्या होता है कि आप बिट्स में भी देखते हैं, फोन आ गया आपने फोन उठा लिया।
एग्जैक्टली।
सिनेमा में आप ऐसा नहीं करते।
अपने कंफर्ट जोन में आराम से बैठ के चिल करके।
हाँ, तो दोनों का मजा अलग है। जो लोग अ, सिनेमा पसंद करते हैं, जो लोग बड़े पर्दे पर देखना पसंद करते हैं, जैसे मैं हूं, मुझे तो महीने में दो फिल्में तो देखनी ही पड़ती हैं, ये मेरी मजबूरी है, मेरे को मजा ही नहीं आता, तो मैं सिनेमा पर जाता हूं।
हम्म
तो जो लोग वो एक एम्बियंस एंजॉय करते हैं, उनको जो एक सिनेमा का मजा आता है, वो लोग जाते रहेंगे।
हम्म हम्म
लेकिन अच्छी फिल्में बुलाती हैं, अ, अच्छी फिल्में ऑडियंस को अपने घरों से बुलाती हैं अंदर कि भाई आइए हमें देखिए। बाकी ओटीटी ने अ, एक जो एक बॉर्डर था, यानी आप आज क्रॉस बॉर्डर फिल्मों का भी या कंटेंट का भी आनंद उठा सकती हैं। आ, मैंने तो बड़ी सारी अभी टर्किश फिल्में देखी हैं, वेब सीरीज देखी हैं, कभी मैं ऑफ कोर्स इंग्लिश तो हम देखते ही रहते हैं हर जगह से, मैं इटालियन देखता हूँ।
हम्म,
तो उससे क्या होता है, आप डिफरेंट कल्चर्स को देख पाते हैं, पहले वो नहीं था पॉसिबल, है ना।
हम्म,
अब आप साउथ इंडियन फिल्में भी बड़ी सारी देखती हैं, आप जो पहले एक पर्टिकुलर चैनल पे आता था, आज आपका मन कर रहा है कि आप कोई फिल्म देखना चाहते हैं, जैसे कांतारा थी, अ, कांतारा did very well. तो आप एक तो कल्चर को बड़ी आसानी से जान पा रहे हैं, प्लस आज आपका जो मन है वैसा ही कंटेंट आप देख सकते हैं, प्लस आप आराम से देख सकते हैं बिना कोई खास अ, पैसा खर्च किए। यदि आप सिनेमा पे जाती हैं तो आपको पता है घर से लेकर वहां तक पहुंचना, पार्किंग लगाना, टिकट खरीदना, फिर वहां पे स्नैक्स वगैरह का पैसा, तो वो एक एक्सपेंडिचर भी मांगता है।
सारे ऑप्शन। बिल्कुल। हम्म,
तो ऑडियंस चूजी है, वो डिसाइड करती है कि मैं किस फिल्म पर पैसा इन्वेस्ट और कितनी एनर्जी इन्वेस्ट करने को तैयार हूं। बाकी ओ टी टी तो दोनों का बैलेंस है, पर सिनेमा का एक्सपीरियंस अलग है, ओ टी टी कन्वीनियंस देता है, आ, मतलब आपको घर पे आप अपने आराम के साथ देख सकती हैं, प्लस आप
डेफिनेटली दोनों की एक अलग ऑडियंस है और अलग इम्पोर्टेंस है दोनों की।
इंपॉर्टेंस है, ये चलता रहेगा। ये एक टॉपिक ऐसा है जो डिबेटेबल है।
अच्छा, जैसे आप कहा, जी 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 बिल्कुल, मैं इस बात से पूरा पूरा अग्री करती हूँ।
जी
अच्छा, क्योंकि आप कहानियां सुनाते हैं, आप किससे सुनाते हैं, तो मेरा आपसे एक पर्सनल सवाल ये है कि क्या जैसे ऑडियंस को या फिर कोई बैठा हो या कभी आप सफर के दौरान क्या आप अपनी कहानियां या कुछ ऐसे पिक करते हैं, मतलब किस तरीके से वो प्रोसेस होता है कि आप कहानी को इनकॉर्पोरेट करते हैं या फिर क्या आपका इमेजिनेशन होता है, एग्जैक्टली वो प्रोसेस क्या होता है, थोड़ा सा समझना चाहूंगी।
देखिए, अब ये माहौल पे भी निर्भर करता है। जैसे अभी सर्दियां आ जाएंगी तो जब कोहरा होता है तो मेरा मन होता है कि ज्यादा से ज्यादा मैं रोमांस लिखूं। और यदि आप मेरी कहानियों का एक सिस्टम देखेंगी तो मैक्सिमम रोमांस मैं लिखता हूं दिसंबर से जनवरी के बीच, क्योंकि इन्वायरमेंट वैसा होता है।
ओ।
आप जब छत पे जाते हो या अपनी बालकनी में खड़े होते हो, चाय पी रहे होते हो, ओस की बूंदें आपके चेहरे पर आती हैं, हल्का सा म्यूजिक चल रहा हो, तो आपका थॉट प्रोसेस एकदम शांत हो जाता है। कुछ अच्छा सोचने का मन करता है, कुछ इमोशनल सोचने का मन करता है, तो वो उस हिसाब से चलता है। अब जैसे कि कभी कभार ऐसा भी होता है कि ऑडियंस डिमांड करती है, because I am no, मेरे को लोग जानते हैं थ्रिलर के लिए, हॉरर के लिए, टाइम ट्रेवल के लिए, तो लोग डिमांड करते हैं कि आप डिटेक्टिव स्टोरी सुनाइए सर, डिटेक्टिव बुमराह को लेकर आइए सर, डॉक्टर शेखावत को लेकर आइए। कभी कभार डिमांड के बेसिस पे तो वो करना ही पड़ता है, ज्यादा गैप देते हैं तो वो लोग मैसेज करना शुरू कर देते हैं कि हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए। तो मेरा मानना ये है, अब मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, मैं तो एनवायरनमेंट के हिसाब से लिखता हूँ, कोई सिलेक्ट नहीं करता। क्या होता है, आप मेरे को कोई, मैं मोबाइल फोन पे सिर्फ इसे देख के कहानी बना सकता हूँ।
ओ।
रोड पे जा रहा हूं, वहां एक साइकिल चल रही है, मैं उस साइकिल के बेसिस पे कहानी बना सकता हूं ऑन the spot. तो ये एक आ, ये एक प्रोग्रेशन था, पिछले पांच सालों से मैं लिखता जा रहा हूं, लिखता जा रहा हूं, तो वो अब एक क्षमता उस हिसाब से बन गई है। तो पहला जो एनवायरनमेंट होता है उसके बेसिस डिटेक्टिव होगा। सेकंड होता है कि आप आज बैठे, आपने अचानक कुछ ऐसा देखा जिससे आपको लगा कि वाह, एक अच्छा कॉन्सेप्ट हो सकता है। जैसे मान लीजिए हमारे घरों में आजकल ये कैम्स लगे हुए होते हैं, कैमरे लगे हुए होते हैं, तो आजकल वो मोशन सेंसर्स पकड़ते हैं, मोबाइल पे आता रहता है कि कुछ हिला। एक दिन मैं अपने रूम में बैठा हुआ था और कैमरा मोशन दिखा, बाहर कुछ था ही नहीं, और बड़े ताजुब की बात थी, मैंने कहा बाहर तो कोई है ही नहीं और मोशन दिखा कैसे रहा है। तो मैंने देखा कि सामने बड़ा, मतलब मैं घर में पूरा अकेला था, तो आ, फिर जब मैं बाहर गया तो मैंने देखा खिड़की खुली हुई है और उससे हवा आ रही है और हवा के चलते जो पर्दा है वो हिल रहा है, तो उस मोशन को वो कैमरा पकड़ रहा था।
अच्छा।
ये कॉन्सेप्ट बहुत सॉलिड है कि किसी के घर में कैमरा लगा हुआ है और वो ऊपर वाले कमरे में सोया हुआ है और अचानक मोशन का एक अलार्म बजता है, वो उठाता है, देखता है कोई है नहीं, एकदम अंधेरा है, लेकिन मोशन सेंसर बॉडी हीट पकड़ रहा है। जब वो नीचे जाता है देखता है कोई है ही नहीं। तो इस तरीके से मैं कॉन्सेप्ट बना लेता हूँ, then it picks up. फिर आप उसको और मैच्योर करते हो और बॉडी को बेटर करते हो, तो उस हिसाब से कहानियों का
डेफिनेटली उसके लिए बहुत अच्छी एक ऑब्जर्वेशन होनी बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप बहुत छोटी छोटी चीजों को बहुत ज्यादा बारीकियों से नोटिस करो, और it's really very difficult कि आप उसको फिर पेन डाउन करो, वो चीजों को अच्छे से लिखो और then उसको एग्जीक्यूट करो कहानी के रूप में। It's very difficult. At the same वो चीज पसंद करे तो उससे अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती है।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स।
सो, Sudhanshu जी, मेरा आखिरी सवाल आपसे यही रहेगा कि ऑब्वियसली आपकी इतनी अच्छी, इतनी प्यारी लॉयल ऑडियंस है जो आपके शोज को, आपकी कहानी को कभी भी मिस नहीं करती, तो अब तक का सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट वो कौन सा था जो आपका दिल छू गया, आपको लगा हो कि wow what a compliment?
Prerna ji, YouTube पर भी मेरी कहानियां जाती हैं और मुझे याद है ए, एक कमेंट आया था जिसमें आ, शायद कोई गार्ड थे जो अभी अभी जस्ट शिफ्ट हुए थे, उनको नई नई नौकरी लगी थी उनकी, और उन्होंने बड़ा अच्छा कमेंट लिखा था कि सर आपकी कहानियां सुनते सुनते आ, कब पूरी रात गुजर जाती है मुझे पता ही नहीं लगता, आपकी कहानियों के सहारे मैं हर रात बड़ी आसानी से काट लेता हूँ, है ना।
जी।
सो जब मैंने कमेंट पढ़ा तो मुझे लगा वाह, मतलब कि कहीं ना कहीं मैं लोगों के काम भी आ रहा हूँ, है ना, सिर्फ एंटरटेन नहीं कर रहा हूँ, मतलब मैं उनके साथ हूँ, उनका सहारा बन के हूँ, कहीं ना कहीं मैं उनके पास हूँ और वो मुझे एक फैमिली की तरह देखने लगे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो कमेंट समझ लीजिए मेरा दिन बन गया था जब मैंने वो कमेंट पढ़ा था।
अच्छा, बेस्ट कॉम्प्लीमेंट, बिल्कुल बिल्कुल। और कहीं ना कहीं आपको फिर सक्सेसफुल भी फील होता है, कहीं ना कहीं आपको अपने आप को शाबाशी देने का भी मन करता है जब आप इस तरीके के प्यारे कमेंट्स पढ़ कर पढ़ते हैं, तो अच्छा भी लगता है।
तो this is the best one. अब देखिए, मैं कहानियां इसलिए लिखता हूं क्योंकि मुझे मजा आता है, तो लेकिन उसी सहारे यदि कोई मुझसे जुड़ पा रहा है और मैं उसके काम आ पा रहा हूं तो ये अच्छी बात है।
जी।
लेकिन मैं अपने आप को आ, मतलब कभी पैट नहीं करता, शाबाशी नहीं देता। मैं तो ये मानकर चलता हूं कि बस कहानियां लिखता रहूं, इस प्रोसेस को एंजॉय करता रहूं। कहीं ना कहीं यदि आप उम्मीद जोड़ लेंगे,
बट then आपकी ऑडियंस है, बट then आपकी ऑडियंस है वो आपको पैट कर देती है, आपको शाबाशी देती है। कमेंट सेक्शन में हम लोगों ने देखा ढेर सारे कमेंट्स थे।
राइट, अच्छा लगता है। देखिए कमेंट्स किसको अच्छे नहीं लगेंगे। यदि आप कोई प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं, एक अच्छी कहानी इतनी मेहनत के बाद उसको नरेट करते हैं, उसको म्यूजिक देते हैं, और फिर एक अच्छा प्रोडक्ट जब लोगों के सामने आता है, लोग सुनते हैं, उसको सराहते हैं, तो अच्छा लगता है। देखिए मोटिवेशन तो हर किसी को की मोटिवेशन की जरूरत हर किसी को है। हर कोई चाहता है कि जो वो प्रोडक्ट लेकर आ रहा है यदि लोग उसे सराहें तो वो आगे और अच्छा करेगा। तो ये देखिए, ये तो एक रूल है। और जब कमेंट्स आते हैं, जब लोग सराहते हैं तो अच्छा तो लगता है। जब फिल्म आएगी, मैं तो फिल्म का इंतजार कर रहा हूँ, क्या रिएक्शन होगा, लोग कैसे ऑन स्क्रीन मुझे एक्सेप्ट करेंगे, किस तरह के कमेंट्स आएंगे, कहानी पर कैसा विचार आएगा लोगों का, तो वो एक थोड़ा सा ज़्यादा उसको लेकर थोड़ा मैं ज़्यादा नर्वस हूँ। कहानियाँ तो देखिए अब इसमें काफ़ी समय से लिख रहा हूँ, तो कहानियों लिखने का कहानियाँ लिखने का एक आर्ट आ चुका है, उसमें लोग अब पसंद करते हैं, तो फिल्म का देखते हैं।
जी बिल्कुल, हम भी आशा करते हैं कि आप ऐसी ही अच्छी कहानियां हमा-, हमारे साथ शेयर करते रहें और दर्शकों का प्यार ऐसे ही आपको मिलता रहे। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, thank you so much.
Thank you Prerna ji, प्रणाम।